खरगोन के सेगावा नगर के युवक तेश प्रकाश यादो और फल लाला की कुए में गिरने से मौथ हो गई 23 वर्षे तेश प्रकाश यादो युवक गौली समाज के अधिक्ष भी थे तेश प्रकाश यादो अपने स्वयम के खेत में दवाई छिड़कने के लिए गया था बताया जा रहा है कि संभवत फैर फिसलने से कुए में गिरने से मौथ हो गई होगी चोकी प्रभारी राजेंद्र आवासिया के साथ नगरवासी घटना इस्तल पर पहुँचे शोको नगरवासियों के सेयोग से कुए से निकाला गया सामुद्वाइक स्वास्त केंद्र पर युवक का पी-म होगा सेगाव से संजेज जैस्वाल की रिपोर्ट ये अपने खेत पर मजदूर के साथ किटना सक दवई छिटगने के लिए गया था और ये अपने मजदूर को कुए में से पानी निकाल कर दे रहा था मजदूर खेट में दवई छीडगा रहा था और ये कुए पर ये था थोड़ी देर बाद जब वह मजदूर के पास दवई खतब हो गई तो जब वह वेपस कुए पर आया दवे डालने के लिए अपने पंपों में बरने के लिए तो देखा कि वहाँ पर ये तेज प्रकास नहीं था उसने आसपास तलास किया और फिर इसके परीजनों को सुचना दी फिर वहाँ पर इसके परीजने वम गाउं के लोग अन्य लोग भी गए और उन्होंने आसपास त कुए में हो सकता है तो कुए में से वो हेकड़या डाल कर देखा तो वो हेकड़यों से उसकी विलास बाहर आई उसकी उलास को निकाल के पोस्ट अमाडम के लिए शेगाओं अस्पताल में लेकर आहे हैं अभी उसका पी-म कर आए जा रहा है मर्ग कायम कर लिया गया है चोकी पर जाच की जा रही है मैं सब इस्वेक्टर राजे नावार्श्या जोकी प्रबारी से गावाँ आप देख रहे हैं हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूले